जय हिंद, आप सभी का FD CLASSES में स्वागत है। आज हम 23 सितंबर को जितने भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर बनेंगे उन सभी क्वेश्चन को डिस्कशन करेंगे। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट जरूर कर देना है। यदि आप हमारे वीडियो में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। यदि आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप उससे भी जुड़ सकते हैं, जिसमें करंट अफेयर से संबंधित या छत्तीसगढ़ से संबंधित या भारत से संबंधित एमसीक्यूज की क्वेश्चन भी डाला जाता है, इसलिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखिए। छत्तीसगढ़ राज्य में राज्य स्तरीय छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023 का आयोजन कब किया जाएगा? तो इनका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़िया ओलंपिक राज्य स्तरीय 25 से 27 सितंबर के बीच आयोजित की जाएगी। याद रखेंगे दोस्तों, राज्य स्तरीय छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का आयोजन 25 से 27 सितंबर 2023 को रायपुर में आयोजित किया जाएगा। इसे भी याद रखेंगे, रायपुर में आयोजित किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हाल ही में महिला समृद्धि सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा हाल ही में महिला समृद्धि सम्मेलन का आयोजन भिलाई के जयंती स्टेडियम में किया गया है। याद रखेंगे, दुर्ग जिले के भिलाई स्थित जयंती स्टेडियम में 21 सितंबर को महिला समृद्धि सम्मेलन का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम में श्रीमती प्रियंका गांधी मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुई हैं। इस सम्मेलन में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने क्षेत्रवासियों को 309 करोड़ छप्पन लाख अट्ठासी हजार रुपए के एक सौ छियासी विकास कार्यों की सौगात दिया है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने सांस्कृतिक धरोहर और पर्यटन केंद्रों को संवारने छत्तीसगढ़ महतारी सांस्कृतिक संवर्धन योजना लागू करने की घोषणा की है। याद रखेंगे दोस्तों, इस महिला समृद्धि सम्मेलन में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सांस्कृतिक धरोहर और पर्यटक केंद्रों को संवारने के लिए छत्तीसगढ़ महतारी सांस्कृतिक संवर्धन योजना लागू करने की घोषणा की है। इसे याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। छत्तीसगढ़ की चौक परियोजना को विश्व बैंक द्वारा कितने करोड़ रुपए की सहायता राशि दिया जाएगा? तो इनका सही आंसर होगा विश्व बैंक द्वारा चौक परियोजना को, हमारे राज्य की चौक परियोजना को 25 करोड़ रुपए की सहायता राशि विश्व बैंक द्वारा दिया जाएगा। याद रखेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस तरह से क्वेश्चन आराम से बन सकते हैं। और इसमें याद रखेंगे विश्व बैंक और छत्तीसगढ़ और भारत सरकार के बीच इसमें एमओयू पर हस्ताक्षर किया गया है।
चलिए याद रखेंगे, राज्य में स्कूली शिक्षा के बदलते परिदृश्य को ध्यान में रखते हुए तेजी से बदलाव लाने की दृष्टि से स्कूली शिक्षा में सुधार हेतु चौक परियोजना को विश्व बैंक एवं भारत सरकार से स्वीकृति प्राप्त हो गई है। इस परियोजना के दस्तावेजों पर विश्व बैंक, भारत सरकार एवं छत्तीसगढ़ शासन द्वारा अधिकृत रूप से हस्ताक्षर किए गए हैं। इसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ शासन द्वारा पहले चरण में 400 करोड़ रुपए के प्रदान करने की घोषणा की है। इसमें याद रखेंगे, पहले चरण में इसमें 400 करोड़ रुपए दिया जाएगा। इसे भी याद रखेंगे, इससे भी क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं कि छत्तीसगढ़ शासन द्वारा पहले चरण में कितने रुपए का प्रदान किया गया है करके, आप इसे याद रखेंगे। इस परियोजना के माध्यम से अगले पाँच वर्षों में विश्व बैंक द्वारा कुल 300 बिलियन अमेरिकी डॉलर मतलब 2500 करोड़ रुपए की सहायता राशि प्राप्त होगी। इस परियोजना के माध्यम से प्रमुख रूप से बच्चों की उपलब्धि में सुधार की दिशा में विभिन्न कार्य, पालकों की मांग के आधार पर स्वामी आत्मानंद की तर्ज पर उत्कृष्ट परिणाम देने वाले नए स्कूलों का प्रारंभ किया जाएगा। याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की सह मेजबानी किसके किसके द्वारा की जाएगी? तो इनका सही आंसर होगा आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की सह मेजबानी संयुक्त राज्य अमेरिका और वेस्टइंडीज के बीच की जाएगी। याद रखेंगे दोस्तों, इस तरह से क्वेश्चन व्यापम में बन चुके हैं, इसलिए याद रखेंगे। आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की सह मेजबानी संयुक्त राज्य अमेरिका और वेस्टइंडीज के द्वारा की जाएगी, जिसके मैच डलास और फ्लोरिडा और न्यूयॉर्क जैसे प्रमुख शहरों में आयोजित की जाएगी। इसे भी याद रखेंगे, डलास और फ्लोरिडा और न्यूयॉर्क में प्रमुख शहरों में आयोजित की जाएगी, इसे याद रखेंगे। आगामी टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए सुविधाएँ बढ़ाने के लिए मॉड्यूलर स्टेडियम तकनीक का इस्तेमाल किया जाएगा। 2022 में आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप के पिछले संस्करण की मेजबानी ऑस्ट्रेलिया में की थी, इसे भी याद रखेंगे। 2022 में आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप ऑस्ट्रेलिया में आयोजित की थी, इसे भी याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। विश्व कप 2024 में कुल 20 टीमें प्रतिस्पर्धा करेंगी, इसे याद रखेंगे दोस्तों। कुल टीम इसमें 20 टीम शामिल होंगे जो टी ट्वेंटी विश्व कप में, इसे याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्रिकेट मैच में अंपायर के रूप में खड़े होने वाली पहली महिला अंपायर कौन बनी है? तो इनका सही आंसर होगा क्रिकेट मैच में अंपायर के रूप में खड़े होने वाली पहली महिला अंपायर सू रेडफर्न बनी है। आप इमेज में देख सकते हैं, ये है सू रेडफर्न जी। चलिए ध्यान देंगे, सू रेडफर्न अगले सप्ताह इंग्लैंड और वेल्स में पुरुषों के प्रथम श्रेणी क्रिकेट मैच में अंपायर के रूप में खड़े होने वाली पहली महिला बन गई है।
वह इंग्लैंड के घरेलू पुरुष मैच में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला और टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय की चौथी अधिकारी बनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। पिछले वीडियो में हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि भारत ओ I am L प्रमाण पत्र जारी करने वाला कितने नंबर का देश बन गया है, तो इनका सही आंसर होगा भारत ओ I am L प्रमाण पत्र जारी करने वाला विश्व का तेरहवां नंबर का देश बन गया है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, कोंडागांव जिले में माँ लिंगेश्वरी का मंदिर किस गुफा में स्थित है? तो इनका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।